Welcome to AGN steno classes और मैं रमेश चौहान। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। डिक्टेशन अभी स्टार्ट होने वाली है। शुरू। महोदय, मैं एक और बात कहना चाहता हूँ। लोकतंत्र एक सुंदर वृक्ष है, परंतु सभी आधुनिक लोकतंत्र अधिकांशतः प्रतिस्पर्धात्मक राजनीति के दबाव में अल्पकालिक दृष्टिकोण अपना लेती हैं, जिसके कारण दीर्घकालिक रूप से विचार हेतु उपयुक्त मुद्दे छूट जाते हैं। यदि भारत को अपना विकास लक्ष्य प्राप्त करना है तो हमें इस प्रकार का दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाना होगा। मुझे पूरी आशा है कि हम सब वह दृष्टि, वह इच्छा शक्ति विकसित कर पाएंगे जिससे कि दीर्घकालिक विषयों पर विचार हो सके और यही भारत को इतना शानदार संविधान देने वाले हमारे गणतंत्र के संस्थापक जनों के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। पैरा। हमारी सरकार को जो जनादेश प्राप्त हुआ है और जिसे हमने अत्यंत विनम्रता से स्वीकार किया है, उसमें बड़बोलेपन करने की कोई गुंजाइश नहीं है। हम इस बात को समझते हैं कि इस जनादेश से हम सभी पर अपने देश को एक सुदृढ़, उद्देश्यपूर्ण, स्थायी और समावेशी विकास प्रक्रिया के लक्ष्य की प्राप्ति में सक्षम साकार देने की भारी जिम्मेदारी मिली है। जैसा कि राष्ट्रपति महोदया ने अपने ओजपूर्ण अभिभाषण में अभिव्यक्त किया है, हम एक ऐसे कार्यभार से बंधे हैं जिसके निष्पादन में हम अगले पांच वर्षों के दौरान हर दिन व्यस्त रहेंगे। अतः यह जनादेश स्थायित्व, परिवर्तन जन्य सतत अस्तित्व, समावेशी वृद्धि, समतुल्य विकास और एक धर्मनिरपेक्ष तथा बहुलवादी भारत के संरक्षण और सुरक्षा की प्रतिबद्धता हेतु है।
हम इन्हीं लक्ष्यों हेतु एकजुट प्रयास करेंगे। राष्ट्रपति जी के अभिभाषण में हमारी उसी वांछित दिशा की रूपरेखा दी गई है। हम पहले से अधिक पारदर्शिता और उत्तरदायित्व का भावना से पुनः रोजगार, शिक्षा, ग्रामीण एवं आर्थिक विकास, स्वास्थ्य और लोक सेवाएं दिए जाने के संबंधी अपने प्रमुख कार्यक्रमों को सुदृढ़ करेंगे। हम इस बात के प्रति सचेत हैं कि काफी काम हो चुका है, परंतु काफी काम किया जाना अभी बाकी है। हम अपने काम में गति बढ़ाने की दिशा में भरसक प्रयास करेंगे। पैरा, मेरा मानना है कि इस बृहद कार्य में कोई भी विकास कार्य तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक कि केंद्र और राज्य और अब तृतीय स्तर पर पंचायती राज संस्थाएं आपसी सहयोग और सौहार्द की भावना से काम न करें। मैं इस बात का आश्वासन देना चाहता हूं कि राज्यों और पंचायती राज संस्थाओं के साथ काम करते समय पूर्णतः वस्तुनिष्ठता का आधार अपनाएंगे। किसी भी ऐसे राज्य से कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा जहां दिल्ली की सत्ता में काबिज दल शासन में न हो। यह मेरा वचन है। मैं सभी मुख्य मंत्रियों का राष्ट्रीय विकास परिषद में एकजुट होकर काम करने का आह्वान करता हूं, ताकि जनता के समक्ष राष्ट्रपति द्वारा प्रस्तुत व्यापक और समावेशी विकास कार्यों को सच्चे हृदय से अमली जामा पहना सके। पैरा, राष्ट्रपति के भाषण में जो कहा जाता है, यदि उसका पालन किया जाता तो हिंदुस्तान दुनिया का एक शक्तिशाली देश होता। कुछ वर्षों को छोड़कर लगातार आपके हाथों में सत्ता रही है, लेकिन गरीबी नहीं हटी, गरीबी बढ़ी है। राष्ट्रीय ग्रामीण योजना में जब तक ईमानदार अधिकारियों की कमेटी गठित नहीं करेंगे तब तक आपकी योजना असफल रहेगी और गरीबों तक नहीं पहुंचेगी। देश की गरीब गरीबी हटाओ कहने से गरीबी नहीं हटेगी, अतः नारा हो बेरोजगारी हटाओ। बेरोजगारी से गरीबी बढ़ती है, इसलिए हम समाजवादियों ने हमेशा नारा दिया है कि बेरोजगारी हटाओ। अतः आप रोजगार दीजिए और अगर रोजगार नहीं दे सकते तो बेरोजगारी भत्ता दीजिए। पैरा। आज हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा अविश्वास किसानों में है। दुनिया के जिन देशों ने किसानों को प्राथमिकता दी है वही देश संपन्न और ताकतवर हैं। इसीलिए यदि गरीबी हटानी है तो किसानों को समर्थ बनाना होगा, तब देश संपन्न और समृद्ध होगा। आज हिंदुस्तान में किसी भी दुर्दशा है तो वह किसानों और मुसलमानों की है, क्योंकि दस्तकारी का काम आज भी अस्सी फीसदी मुसलमानों के हाथों में है। अन्न की पैदावार प्रतिवर्ष देश में तीन फीसदी घट रही है। इसका कारण यह है कि जमीन सिकुड़ रही है, बिल्डिंग्स बन रही है। आज भी उसर, बंजर, बेहड़ जमीन पड़ रही है। उसको खती लायक, खेती लायक बनाने के लिए कोई अभी तक योजना नहीं है। अभी भाषण में इसके लिए कोई योजना नहीं रखी गई है। जब तक जमीन खेती लायक न हो जाए तब तक सरकार अपने खर्च पर उसे खेती लायक बनाए, पानी का इंतजाम करें। इससे पूरे देश से बेरोजगारी मिटेगी। अगर आज सबसे ज्यादा रोजगार कोई दे रहा है तो वह किसान है, फिर भी उसकी सबसे ज्यादा उपेक्षा हो रही है। पानी का स्तर बहुत नीचे चला जा रहा है, इससे गंभीर संकट पैदा होने वाला है। जल स्तर को नीचे जाने से रोकने के लिए उपाय केवल तालाब है। अतः गांव-गांव तालाब खोदें और उनमें पानी भरा जाए। आप एक कमेटी बनाकर इसकी जांच कराइए कि तालाबों में इस वक्त कितना पानी है। तालाब ऊपर है और पानी नीचे है, जबकि तालाब नीचे बनना चाहिए।
आज जलवायु में परिवर्तन हो रहा है, उसके कारण बहुत बड़ा खतरा हमारे सम्मुख आ खड़ा है। हम साक्षरता के साथ में दुनिया में सबसे नीचे के पायदान पर आते हैं। कुछ एक सालों को छोड़ दें तो केंद्र में अधिकतर समय तक सत्ता आपके ही हाथों में ही रही है। इसलिए आपने निरक्षरता को दूर करने के लिए क्या उपाय किए हैं, वह हमें बताइए। इसी तरह स्वास्थ्य का है, इतनी बीमारियां फैल रही है कि उसका कोई इलाज नहीं है। हम देखते हैं कि आज़ादी के बाद देश में कोई प्लान नहीं है, बिना योजना के ही सब चल रहा है। यह बहुत अफसोस की।